हेलो दोस्तों, repairing with SK चैनल में आप लोगों का स्वागत है। ये देखिए माइक होता है, उसी की लीड होती है जो ये ये माइक में लगती है ये लीड। तो ये माइक खींचा है तो किसी ने ये लीड टूट गई है दोस्तों, लीड ये अंदर से खींच के टूट गई है, आप देख लीजिए इसको। तो इसको कैसे क्या लगाना होता है दोस्तों, इसको सिखा देते हैं आपको, क्योंकि ये छोटे-छोटे वर्क हैं, आपके पास आ सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि इसका काम कैसे किया जाता है। ठीक है दोस्तों, ये देख लीजिए इसको, इस वाले पिन को दूसरे छोर वाले पिन को देख लेते हैं, इसमें कोई तार वगैरह सही सब लगा हुआ है, और देख भी लेंगे कि हमारा तार कौन सा कहाँ कनेक्ट है। तो दोस्तों इसमें एक अर्थिंग पॉइंट होता है, एक ऑडियो पॉइंट होता है, एक ग्राउंड होता है, एक ऑडियो। ठीक है दोस्तों, तीन मतलब एक अर्थिंग, एक ग्राउंड, एक ऑडियो, तीन पॉइंट होते हैं। तो हम देख लेंगे। ये देखिए, ये हमारा ग्राउंड है, चेक कर लेंगे इनको, इनकी कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे कि मतलब ये और कहीं से तो नहीं खींच गई है, पता लगे हम तार तो लगा दें। देखिए कंटिन्यूटी ठीक ठाक आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो तारों को चेक करना ज़रूरी है ताकि हम पता लगे कनेक्शन भी कर दें फिर भी माइक ना चले, तो इसलिए हम पूरा चेक कर लेंगे। और ये देखिए, ये रेड वायर की भी कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे, दो वायर की हमने कर ली है, दो खाली ये लगी हुई थी उसमें ही खाली ग्राउंड में, तो ये सारी वायर ठीक है। और ये देखिए इसका ये है, ये इसका कनेक्टर है, हम इसी में इसकी वायर को कनेक्ट करेंगे। जैसे भी ये कनेक्ट होती है आपको बता देंगे, तो आप भी आपके पास ये काम आएगा तो आप कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, काम सारे आने चाहिए आपके पास, कोई भी काम आए आप मना ना कीजिए, इसके भी बीस तीस चालीस रुपये मिलेंगे ही, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये देखिए इसमें तीन चार पॉइंट होते हैं, मतलब एक तो एक अर्थिंग हो गया पहला, पहला मतलब तीन पॉइंट लिखे होंगे, एक दो तीन ऐसे करके लिखा होता है इस पर, एक दो तीन। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा पहला पिन जो है ये ग्राउंड के साथ कनेक्ट होगा, पहला पिन है जो हमारा ग्राउंड के साथ कनेक्ट होगा। इसमें जो इस सॉकेट की वो है ग्राउंडिंग है, वो पहले पिन के साथ कनेक्ट करनी है हम लोगों को। कनेक्ट कर देंगे तो उससे जो ऐसी अपना सीटी जैसा नहीं देता ना, वो चीज़ नहीं आएगी। अगर हम इसको अच्छे से कनेक्ट करेंगे ग्राउंडिंग के साथ तो वो जो सीटी वगैरह आती है, हमिंग वगैरह, वो नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, तो आप देख लीजिए इस प्रकार से होता है इसका वर्क। ये आपको पता होना चाहिए, कोई भी चीज़ है जानकारी होगी तभी आप कर लेंगे उस चीज़ को। ठीक है दोस्तों, मैं बता दे रहा हूँ आपको। ये देखिए, ये जो ग्राउंड है, मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये ग्राउंड है, तो हमें ये पहली पिन के साथ कनेक्ट कर देना है। ये देखिए, ये पहली पिन के साथ हमारा कनेक्ट हो गया। ये देखिए कनेक्ट कर देंगे ना, ये दोनों अर्थ होते हैं, मतलब ग्राउंड और अर्थ होते हैं, तो उसका अगर दोनों को हम आपस में जोड़ देंगे तो फिर ये हमारा हमिंग वगैरह नहीं करेगी, हमारी माइक जो है लीड ये हमारी ठीक से चलेगी। तो हमने ये जोड़ दिया, इसको एक्स्ट्रा तार को कट कर देते हैं और फिर मैं दिखाता हूँ आपको। इसमें जो हमारी एक ग्राउंड है, ये है हमारा एक तो इसका तार का, और एक जो वाइट कलर का है वो भी ग्राउंड है। आप देख लीजिए, मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए, ओह सॉरी, कुछ आउट हो रहा है। हाँ ये देखिए, ये दूसरा वायर मैंने जोड़ दिया और ये देखिए ये पहला वायर मैंने जोड़ दिया, जो कि हमारा ऑडियो पॉइंट का है। रेड वाला वायर हमारा ऑडियो पॉइंट का है। तो ये कैमरे में आ नहीं पा रहा है थोड़ा सा, मैं क्योंकि अकेले ही ये शूट कर रहा हूँ सारा, इस वजह से। और वो तार मैंने दोस्तों वो कर दिए थे, तो ये सॉकेट का जो पीछे वाला हिस्सा ये हमने पहनाया ही नहीं था। कोई बात नहीं दोस्तों, ये तो काम करते हुए गलती हो सकती है किसी से भी, जो भी होता है हम वो आपको क्लियर दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये देखिए, ये सारी चीज़ें हमने पहना ली और ये तार वगैरह फिर से जोड़ देंगे इसमें, जैसे हमने हटाए थे वैसे ही फिर से जोड़ देंगे जो हमने चेक कर लिए थे। तो ये हमारा ग्राउंड, जो हमने ग्राउंड जोड़ा था, ये देखिए ये हमने ग्राउंडिंग पे जोड़ दिया, सॉरी, ये देखिए ये हमारा ग्राउंड जुड़ चुका है। और इसके बाद देखिए बीच वाले पे आपको ये भी ग्राउंड ही पिन है हमारी, बीच वाली भी ग्राउंड ही पिन है, और ये सबसे किनारे वाली जो पिन है ये हमारी ऑडियो पॉइंट है, ठीक है, आप देख लीजिए। बस यही इतना सा ही काम होता है दस दोस्तों, ज़्यादा नहीं होता है। और नए लोग भाई थो, उनको थोड़ा दिक्कत होती, बाकी हमें तो पता ही है कि कौन सा पिन कहाँ पे लगता है, तो इस वजह से ये बना दी थी वीडियो। तो नए मेरे भाई जो भी हैं देख के कर सकते हैं। तो जितने मेरे नए भाई हैं, आपने देखा वीडियो कैसी लगी आपको, उसके लिए लाइक करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और सीखते रहिए हमारे चैनल पे आके, सारी चीज़ें आपको सिखाएंगे फ्री में दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये देखिए, बस इसको ऐसे करके आपको बंद कर देना है और ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है। और जब हम इसको कसेंगे ना तो इसमें ये अंदर का तार भी टाइट हो जाता है, जो वो पीछे की गुल्ली सी थी उससे ये टाइट हो जाता है। और फिर हम अपना ये देखिए इसकी कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे जो भी है कि हमारा सही से तार जो है कनेक्ट हुआ या नहीं हुआ। देख लीजिए आप, इस तरीके से आपको कंटिन्यूटी चेक करनी है तीनों पॉइंट की, और ये हमारी बेहतरीन आ रही है, यानी हमारे तार वगैरह जो है अच्छे से कनेक्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद आपका। आप लोग वीडियो देखते रहिए, कैसा लगता है आपको वो कमेंट वगैरह किया करिए। धन्यवाद। ये देखिए।